अन्य आश्रयाणाम त्यागो अनन्यता। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो सूत्र है, ये नारद भक्ति सूत्रों का दसवां सूत्र है और आज के वीडियो में हम इस सूत्र को गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो सूत्र वो कहता है, अन्य आश्रयाणाम त्यागो, अर्थात अन्य आश्रयों का त्याग अनन्यता, अर्थात अनन्यता है। तो यहाँ पर इस सूत्र में महर्षि नारद ये कहते हैं कि अन्य आश्रयों का त्याग अनन्यता है। तो ये जो वक्तव्य उन्होंने यहाँ पे कहा है, ये उन्होंने पिछले सूत्र के संदर्भ में कहा है कि पिछले सूत्र में उन्होंने क्या कहा था कि भक्ति में अनन्यता है और उसमें विरोधी के लिए उदासीनता है। तो वहां पे उस सूत्र की व्याख्या में हमने ये निश्चित किया था कि आगे के सूत्रों में हम जानेंगे कि अनन्यता क्या है और विरोधी के लिए उदासीनता क्या है। तो यहाँ पे इस सूत्र में उन्होंने यह ही बताया है कि अनन्यता जो है वह अन्य आश्रयों का त्याग है। तो ये जो अन्य आश्रयों का त्याग है, ये वास्तव में भक्ति का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है, जिसको कि हमें अच्छे से समझना चाहिए, क्योंकि यदि हम इसको नहीं समझेंगे तो हम भक्ति को ठीक प्रकार से कर नहीं पाएंगे। तो देखिए, हमने अब तक क्या सीखा है? अब तक हमने ये सीखा है कि भक्ति जो है वह परम आनंद की अवस्था है, और ये जो अवस्था है ये ऐसी अवस्था है जो कि बिल्कुल व्यक्ति को मत्त बना देती है, अर्थात उसका जो प्रभाव होता है वो बिल्कुल ऐसा होता है जैसे किसी मादक पदार्थ का प्रभाव हो। और हमने ये भी समझा था कि वैसे तो इसका प्रभाव ऐसा होता है, किंतु ये कामना का विस्तार नहीं करती, अपितु ये कामना का निरोध करती है। क्यों? क्योंकि भक्ति हमें वो प्रदान करती है जो कि हम वास्तव में खोज रहे हैं। हम खोज रहे हैं आनंद, और वह आनंद जो है उसको हम जब भी अनुचित रूप से प्राप्त करने का प्रयास करते हैं तो उसमें जो है हमें समस्या होती है। तो इसलिए कोई यदि ड्रग्स ले लेता है और उसके द्वारा उस आनंद को प्राप्त करता है तो वह अनुचित मार्ग है, ये तो चोरी है एक प्रकार से देखा जाए तो, इसलिए उसके दुष्प्रभाव होते हैं। परंतु भक्ति जो है यह आनंद को प्राप्त करने का उचित मार्ग है, इसलिए इसमें इसके दुष्प्रभाव नहीं होते। तो इसलिए हमको भक्ति को ठीक प्रकार से समझना चाहिए, तभी जो है हम उस परमानंद को अनुभव कर पाएंगे। तो इसलिए उन्होंने फिर यहाँ पे बताया कि जो भक्ति होती है उसमें अनन्यता होती है और उसमें उदासीनता होती है। इस कारण से जो है ये उचित रूप है जिससे व्यक्ति जो है आनंद को प्राप्त करे। और हमने ये भी जाना था कि जो निरोध है, कि भाई उन्होंने बोला ना कि कामनाओं का निरोध है, तो कामनाओं का निरोध क्यों है? क्यों? क्योंकि जो सांसारिक ज्ञान है उसका त्याग हो जाता है उसमें।
तो ये जो सारी बातें हैं, इनको यदि हम ठीक प्रकार से समझें तो हम यहाँ पे इस बात को समझ सकते हैं कि क्यों भक्ति के लिए अनन्यता हमें अनिवार्य है और अनन्यता क्या है? अन्य आश्रयों का त्याग। तो आइए अब इसको ठीक से समझिए, सो पूरी बात को अच्छे से समझिए। देखिए, जब हम इस संसार में जीते हैं तो इस संसार में जीते हुए हमें भोजन की आवश्यकता होती है। यदि हम भोजन नहीं करेंगे तो हम भूख से मर जाएंगे। या हमें जल चाहिए क्योंकि जल पीने की आवश्यकता है। हमें एक घर चाहिए जिसमें हम रह सकें, अन्यथा तो हम जो है बाहर मर ही जाएंगे। जो बाहर जिस प्रकार से जो वातावरण होता है वह कई बार बहुत बहुत ही बहुत ही कठिन होता है। तो इसलिए हमें कोई एक घर भी चाहिए रहने के लिए और हमें वस्त्र चाहिए। तो ये बहुत ही मूल आवश्यकताएं हमारी, और इन मूल आवश्यकताओं को प्राप्त करने के लिए भी वास्तव में हमें प्रयास करना पड़ता है। ये ऐसे ही हमें ऐसे ही नहीं मिल जाते हैं, इनके लिए हमें प्रयास करना पड़ता है। तो अब ये जो हम प्राप्त करते हैं, भोजन प्राप्त करना, घर प्राप्त करना, वस्त्रों को प्राप्त करना, और वैसे देखा जाए तो लोग तो पता नहीं कितनी कितनी कामनाएं जोड़ लेते हैं, परंतु इन मूल को भी यदि हम देखें तो इनको करने के लिए हम क्या करते हैं, या तो नौकरी करेंगे, तो जैसे कोई पुरुष है तो वो नौकरी कर लेगा, स्त्री भी नौकरियां करती हैं, या क्या होगा कि किसी पे आश्रित हो जाओगे आप। जैसे नौकरी भी कर रहे हो आप, तो नौकरी करते हुए भी आप वास्तव में किसी कंपनी पे आश्रित हो, या जो छोटा बच्चा है वो अपने माता पिता पे आश्रित है, या कोई गृहिणी स्त्री है तो वह अपने पति पे आश्रित है, या कोई वृद्ध पुरुष यदि है तो वह अपने अपने पुत्र पे आश्रित है। और ये तो एक स्तर हो गया। उसके पश्चात क्या होता है, और कई बार लोग जो होते हैं वह धन संचित कर लेते हैं और धन का आश्रय रखते हैं कि भाई मैं बड़ा ही अब मैं अब संतुष्ट अनुभव करता हूँ क्योंकि मेरे पास धन हो गया या मेरे पास संपत्ति हो गई। तो हम इस प्रकार के आश्रय अपने लिए रख लेते हैं ताकि हम भोजन और ये जो है इस प्रकार की भोग कर सकें और एक अच्छा जीवन हम जी सकें। पर ये जो सारे आश्रय हैं ये वास्तव में आश्रय है नहीं, ये तो केवल साधन है। आश्रय वास्तव में कौन है, कौन वो है जो कि हमें वास्तव में ये प्रदान करता है? तो उसका आश्रय लेना जो होता है वह भक्ति है। तो आप देखिए, जैसे मान लीजिए कि आप नौकरी करते हैं, तो आप नौकरी कर रहे हैं और वो कंपनी में आप नौकरी कर रहे हैं, तो बार व्यक्ति मूलतः क्या सोचता है, वो ये सोचता है कि भाई मेरी नौकरी ठीक ठाक प्रकार से चलती रहे तो इसलिए मुझे अच्छा काम करना चाहिए। वो इसलिए अच्छा काम नहीं करता कि मुझे अच्छा काम करना है, वो अच्छा काम इसलिए करता है कि भाई मेरी नौकरी बची रहे इसलिए। तो अब वो आश्रय किसका ले रहा है, वह अपने अपना आश्रय ले रहा है ना कि भाई मैं अपने बल से अच्छा कार्य करूंगा तो मेरी कंपनी में मैं रहूंगा फिर, और फिर जो है हम ठीक प्रकार से रह पाएंगे। तो आश्रय उसने स्वयं का ले लिया, ईश्वर का नहीं लिया। वो ये नहीं सोचता है कि ये जो कंपनी है, भले ही मैं कितना भी अच्छा काम कर लूं, किंतु यदि कोई बिजनेस में कुछ ऐसा हो जाए कि भाई ये कंपनी डूब जाए तो मेरी नौकरी भी जाएगी साथ में। तो वास्तव में उस कंपनी को चलाने वाला कौन है? वो तो ईश्वर है ना, कि ईश्वर ने स्थितियां ऐसी बना रखी हैं कि वो कंपनी जो है वो अच्छा काम कर पा रही है, मुनाफा कमा पा रही है, जिस कारण से मेरी नौकरी भी चल रही है ठीक से।
बड़े से अच्छे से अच्छे कार्यकर्ता को भी निकाला जा सकता है यदि कंपनी का कोई एक डिवीज़न ऐसा हो जो कि जो कि घाटे में जाने लगे। तो आश्रय स्वयं से अधिक जो है वो ईश्वर का है कि ईश्वर ही, क्योंकि अब आप ये भी देखिए कि आप मान लीजिए नौकरी करते हैं पर आप नौकरी अच्छे से कर पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि आपके हाथ पैर सही सलामत हैं। यदि आपके हाथ पैर ही में कुछ हो जाए या आप रोगी हो जाएं तो आप नौकरी ठीक प्रकार से नहीं कर पाएंगे। तो फिर आश्रय किसका है? आश्रय अंततः यदि आप देखेंगे तो आश्रय ईश्वर का ही है। या कोई गृहिणी स्त्री है, वह घर पे रहती है और उसका पति कमाता है उसके लिए, तो वो पति भी ठीक प्रकार से कार्य क्यों कर पा रहा है? क्यों? क्योंकि ईश्वर ने जो है उसको सही सलामत रखा हुआ। या आप मान लीजिए कि धन के बारे में बोलते हैं कि मेरा धन मैंने इतना सारा अपने पास इकट्ठा कर लिया, तो वो धन भी वहां पे सुरक्षित कि, किसकी अनुकंपा से है? ईश्वर की अनुकंपा से ही है। बड़े बड़े बैंक जो है वो कई बार दिवालिया हो जाते हैं, वो उसमें जमा पूंजी जो होती है वो सब समाप्त हो जाती है। तो यहाँ पर जो भी कुछ हो रहा है वह ईश्वर की अनुकंपा से ही हो रहा है। जब व्यक्ति इस दृष्टिकोण को धारण करेगा तो वह अनन्य हो जाएगा। वो ये जानेगा कि जब तक ईश्वर मुझसे प्रसन्न है तब तक ही सब कुछ ठीक है। यदि एक बार ईश्वर मुझसे अप्रसन्न हो जाए तो फिर भले ही मैं कितना भी जोर लगा लूं, मैं कुछ नहीं कर सकता। अर्थात मेरी शक्ति वास्तव में है ही नहीं, ये तो ईश्वर की शक्ति है जो कि सब कुछ चला रही है। अर्थात इस संसार में जो भी कुछ मैं प्राप्त कर रहा हूँ वो ईश्वर की अनुकंपा से ही प्राप्त कर रहा हूँ। तो ये बात व्यक्ति यदि जानेगा तो अनन्य हो जाएगा। और ध्यान दीजिए कि कई बार क्या बोला जाता है आपको कि आप ईश्वर का स्मरण निरंतर करते रहिए तभी आप भक्ति कर रहे हैं। क्योंकि भक्ति का मूल क्या है? भक्ति का मूल यही है कि आप स्वयं को ईश्वर से पृथक मानते हैं और आप ईश्वर से जुड़ जाना चाहते हैं और इसलिए आप ईश्वर का निरंतर स्मरण करते रहते हैं। तो आप ईश्वर का निरंतर स्मरण करते रहेंगे, तो जप करते रहेंगे या कीर्तन करते रहेंगे या ईश्वर का बात निरंतर निरंतर आप ईश्वर के बारे में ही सोचते रहेंगे। अब ऐसे में क्या होता है कई बार कि लोग सोचते हैं कि यदि मैं ये करूंगा तो फिर मैं वो कैसे करूंगा, यदि मैं ईश्वर का स्मरण कर रहा हूं तो मैं अपनी नौकरी कैसे करूंगा, यदि मैं ईश्वर का स्मरण कर रहा हूं तो घर का काम कैसे चलेगा। तो ये जो सोच होती है ये पुनः जो है आपकी अनन्यता को भंग कर देती है, क्योंकि फिर आप सोचते हैं कि नहीं मुझे अपने से ही करना है। तो यदि व्यक्ति इस सोच को ना रख करके अनन्यता वाली सोच रखे और सोचे कि नहीं ईश्वर ही सब कुछ करवाने वाले हैं, तो फिर वो ईश्वर को प्राथमिकता देगा। और ये आप लिख के ले लीजिए कि जो व्यक्ति निरंतर ईश्वर का स्मरण करता रहेगा उसके सारे कार्य सरलता से होते रहेंगे जितने की उसको आवश्यकता है। यदि वो लोभ नहीं कर रहा है तो, लोभ करना है तो फिर तो कितना भी आप सिर्फ ढूंढ लो कि भाई मेरे पास तो करोड़ों की संपत्ति और ये और वो, किंतु यदि आश्रय जो है वो आपने संपत्ति संपत्ति सबसे हटा दी और केवल ईश्वर में लगा दिया तो निश्चित ही फिर आपको अधिक कुछ चाहिए भी नहीं। और जितना आपको चाहिए उतनी आपकी आवश्यकताएं तो स्वतः सरलता से पूरी होती जाएंगी यदि आप ईश्वर का निरंतर स्मरण करते रहेंगे। किंतु लोग ये करते नहीं हैं, लोग उल्टा सोचते हैं। लोग सोचते हैं कि नहीं यदि मैं ईश्वर स्मरण करता रहूंगा तो मैं अपने कार्य कैसे करूंगा। क्यों? क्योंकि वो सोचता है कि मेरे करने से हो रहा है।
तो वो ईश्वर के आश्रय में नहीं जा रहा है। परंतु यदि ईश्वर के आश्रय में चला जाए और बोले कि नहीं, ईश्वर ही सब कुछ करवाने वाले हैं, तो मैं तो निरंतर ईश्वर का स्मरण ही करूंगा, ईश्वर ईश्वर के स्मरण से ही जो है मेरे कार्य होंगे सारे। तो आप देखिए कि सारे कार्य बड़ी ही सरलता से, सुगमता से, सहज ही होते चले जाएंगे जो कि आपके कार्य आपको करने हैं। पर इस बात को समझ नहीं पाते हैं लोग, वो लोग उल्टे में लग जाते हैं। तो ये अनन्यता है वास्तव में कि किसी भी अन्य पे निर्भर ना रहना, केवल ईश्वर पे निर्भर रहना, स्वयं पे भी निर्भर ना रहना, अपनी क्षमता पे भी निर्भर ना रहना, ये सोचना कि हे भगवान मेरी कोई शक्ति नहीं है, सारी शक्ति आपकी है, आप ही कराओगे, जो भी करवाना है वो आप ही कराओगे। तो जब ऐसा करेगा ना व्यक्ति, तो फिर उसको किसी चीज़ की चिंता नहीं होगी। फिर फिर ये चिंता नहीं होगी अरे मैं ऑफिस कैसे पहुंचूंगा सही समय पे, अरे मुझे जल्दी जल्दी गाड़ी चलानी है, मेरे को ट्रैफिक पार करके जाना चाहिए, ऑफिस कैसे पहुंचूंगा। नहीं, ईश्वर की है, ईश्वर की अनुकंपा है, पहुंचाना चाहते हैं तो पहुंचाएंगे, नहीं पहुंचाना चाहते तो देर पहुंच जाएंगे, कोई बात नहीं, कोई बात कोई नहीं बिगड़ा, मुझे तो ईश्वर को प्रसन्न करना है। बॉस बिगड़ भी जाएगा तो बिगड़ जाने तो क्या हो गया, ईश्वर को प्रसन्न करना है। वो प्राथमिकता जो रखेगा वो अनन्य है। तो यही संदेश यहाँ पे था इस सूत्र में। आशा करता हूँ कि मैंने इस सूत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।